कोशन को सॉल्व करते हैं कोशन नमबर 37 if acute angle a and b, if sin of a plus 2b equal to root 3 by 2 and cos of a plus 4b is equal to 0, a is greater than b तो इस ताइप है कोशन हमने पहले भी सॉल्व कर लिया है कोशन नमबर 33, 34, 35 उसी वराइटी को यह भी कोशन है ठीक है? बस हमको यहाँ दिया है कि जो angle a and b है जो कि acute angle है, acute angle मतलब सिर्फ 90 से कम और आपको कोई tension लेनी ज़रोद नहीं है, simple आपको इसको सॉल्व करना है तो 1 by 1 इन एक कोशन को हमने सॉल्व करते है तो हमको sin of a plus b given a plus 2 b equal to given a root 3 by 2 हमको वैसे ही करना जैसा यह प्रिवेश कोशन में सॉल्व करते हुआ है sin of a plus 2 b equal to a root 3 by 2 तो sin में root 3 by 2 हमको कब मिलता है? sin of 60 degree पर, तो यहाँ sin चे sin हट गया, तो बचा हमारे पास a plus 2 times of b equal to 60 degree इसे नाम दिया equation number 1 same हमको second equation given है, cos of a plus 4b is equal to 0 तो अब देखिए cos 0 कब होता है? cos 0 कब होता है? याद किजिए cos of a plus 4b equal to cos 0 हमको कम मिलेगा जब angle हो 90 degree का, तो cos 90 के वाली होती है 0 यहाँ पर भी cos से cos हटा, तो a plus 4 times of b equal to आ गया हमारे पास 90 degree इसे नाम दिया equation number 2 right? अब equation number 1 और 2 को हमको simple simplify करके a plus a or b की value find out करनी है, तो दोनों equation को मिलेख लेते हैं is equal to 90 degree, equation number 1 है हमारी equation number 2 right? अब इसको कांसल करना है, तो हमने simple sign change कर दिया तो यहाँ से a cancel हो जाएगा, right? a से a cancel, 4 times of b में से 2 times of b जाएगा, तो यह हो जाएगा, minus 2 times of b is equal to 90 minus 60, जो की होगा, minus of 30 degree, यह b equal to minus 30 upon minus 2, minus minus cancel, 2, 30 को cancel कर देगा 15 times, 2 15s are 30, तो b की value जो आ गई वो है 15 degree, okay? इसी तरह हम b की value इन दोनों equation में से किसे में पुट कर दें, तो हमको a की value निकल जाएगी, डिसाइड कर लिजए किसे में पूट करना है, किसे में पूट कर साथे, ठीक है? अब कोशिच केजिए, वहाँ हमको पूट करें, हमको पूट करें है, हमको पूट कर देते हैं, तो हमारे पास a की value हमको निकालनी है, एक प्लस, 2 इंटू b की value आगे हमा पास 15 एकोल टू 60 डिजए या a कोल टू तू जा 30 इस इकोल टू 60 या a कोल टू आगया 60 माइनस ओ 30 या फाइनली a की value आगे हमारे पास 30 डिजए, ओके, दोनों के दोनों जो angles हैं, वह 90 से काम हैं, मतलब जी दोनों acute angle है, साथ साथ जों को condition given थी, कि a greater than b होना चाहिए, तो देखिए, यहाँ पर a greater than b है, तो जो 30 डिग्री वो बड़ा है, 15 डिग्री से, a is greater than b, ओके, तो इस तरह यह हमारा answer रहा, के लिए a question, note के लिजे,